हेलो फ्रेंट्स नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो पर मैं जानकाई दूंगा फ्री डीटेश रिसीवर पर आने वाले एक फाल्ट के बारे में जैसे कि आप देख सकती हैं यह है फ्री डीटेश का एमपेक 2 रिसीवर है और इस पर श्मयंचा क्या है उसीपस बारे में आज में बात करूंगा हो सकता है की आपको इस-परे का फाल्ट देखने को मिलें तो दोस्तों होता क्या है कि जब में इस पर इस इससाट पर भाख मेर्ढ के फैस पर लाइव फोता है उसे लगाता हूं तो जो सामने आप देख सकते हैं डिस्पले अभी on है तो दोस्तों डिस्पले जो है तो बंद हो जाता है तो यह जो डिस्पले है बंद होने का कारण क्या हो सकता है आज मैं उसी बारे में डिटेल से बताऊंगा आप देख शकते हैं मैंने जैसे जो LNB का wire है उसे निकाल दिया तो फिर से हमारा set जो है यह on हो चुका है और जैसे ही मैं इस wire को जो के LNB से आता है इसे मैं जैसे ही लगाऊंगा LNB इन वाले socket पर एक बार फिर से आपको लगा के दिखाता हूँ तो देखिए जैसे मैं इसे लगाता हूँ तो फिर से हमारा setup box बंद हो चुका है और फिर से जैसे मैं wire निकालता हूँ तो हमारा setup box बंद हो जाता है तो दोस्तो इसका जो कारण है तो क्या होता है तो सबसे पहले तो दोस्तो जैसे हम लेंजी के वायर लगाते हैं और हमारा हमारा बाक्स से बंद हो जाता है, जो डिस्प्लिय बंद हो जाता है। कभी कभी आपका जो डिक्ष वाला वायर होता है मनलब कि इस पर क्या होता है कि यह जो बीच वाला पॉइंट आप देख रहे हैं यह इसका पॉजिटिव बाला पॉइंट होता है और मदर बोट से हमारे करीब 13-14 पॉइंट के लगबग यहां से हमारा आउच होता है जो कि लन्ले इन्भी पर जाता है लन्भी को ओन करने के लिए तो यह हमारा sort हो जाएगा, यदि हमारा wire sort हो जाएगा, तब भी हमारा setup box जो है, जैसे हम wire लगाएंगे तो बंद हो जाएगा, और इसले लावा एक दूसरा कारण क्या होता है, कि आप देखे होगे कि जो LNB होता है, तो इसका जो socket होता है, यह कभी कभी socket जो है, तो निकल कर बाहर आजाता है, और इस socket को हम जब दूबारा लगा देते हैं, और फिर हम जब LNB वाला wire लगाते हैं, तो यह जो socket है, अंदर से sort हो जाता है, इसके कारण भी जो है, तो हमारा जो fault है, मैं देखने को मिलता है, कि जैसे ही हम LNB का wire लगाते है, तो हमारा जो setup box है, वह बं power supply से होता है, power supply से जो main voltage होता है, जो कि इस प्रकार के power supply पर यह जो 399 नमबर का diode लगा होता है, उससे 3 volt supply जो हमारे motherboard को on होने के लिए जाता है, यह supply प्रापर नहीं बन पाता है, 3 volt से काफी कम होता है, तब हमें यह समस्या देखने को मिलता है, कि जैसे ही हम LNB का wire लगाते हैं, तो हमारा display जो है, off हो जाता है, तो दोस्तों मैं आपको voltage चक्र के भी दिखा देता हूँ, इस setup box पर fault जो है, इसी कारण से है, आप देख सकते है, 2.5 और 2.6 volt जो है, तो power supply से motherboard पर जा रहा है, इसी कारण से क्या हो रहा है, कि जैसे ही मैं LNB का wire लगाता हूँ, तो हमा और भी कम हो जाता है, जिससे की motherboard हमारा on होकर और बंद हो जाता है, तो motherboard को proper जो है, 3 volt supply ना मिलने के कारण यह fault आता है, और एक fault आपको जैसे की मैंने बताया, जो डिक्ष वायर है, LNB wire, वह sort हो जाएगा, तो भी आप जैसे ही LNB वाला wire पीछे लगाएंगे, LNB वाले socket तो आपका जो setup box बंद हो जाएगा, इसका दोस्तों एक उपाय है, यदि power supply से ऐसा fault आता है, तो आपको दोस्तों मैं बता दूँ कि market में बहुत सारे best quality के power supply आते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, यह एक unit tech company का details का power supply है, यदि इस power supply को आप एक बार अपने setup box पर लगा दे होते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके details पर समस्चा जो है, बहुत ही कम देखने को मिलेगा.